हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। चैनल पे लाइक का बटन दिख रहा होगा, वीडियो पे शेयर और सब्सक्राइब का बटन भी दिख रहा होगा, तो उसे ऑल्सो दबा देना, क्योंकि दबाओगे तो अच्छा लगेगा बे। लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, comment कर दो, जो जो कर सकते हो कर दो, जो नहीं कर सकते हो वो भी कर दो। सीधा यहाँ से उठते हैं और चलते हैं पिछले एपिसोड में, क्योंकि अब जो पिछला एपिसोड था हमको भारी पसंद आया था, तुम लोग को भी पसंद आया था, नहीं भी आया है फिर भी बोल देना कि आया था। तो हुआ ऐसा था कि बेसिकली हमने देखा हुआ होता है पिछले एपिसोड में कि जो यान को जो टेक्निक सीखनी होती है वो बता देता है कि हमको फॉरबिडन गेट सिखला दो। जो देख जो यान कहते हैं बहुत सही बंदे, टेक्निक तो तुम काफ़ी अच्छी चूज़ किए हो, तो चलो हम तुमको इस टेक्निक के बारे में कुछ बता देते हैं। फाइव लेवल की टेक्निक है, यानी कि दमदार टेक्निक है। साथ ही साथ ये जो टेक्निक है इस अपेयर होने के लिए स्पिरिचुअल पावर का यूज़ करती है। साथ ही अपेयर होने के बाद ये बंदे की सोल की लंका लगा देती है। अब इसमें एक और चीज भी है कि यह टेक्निक बंदों की सोल को अब्जॉर्ब करके तुम्हारी सोल पावर को वापस से इंक्रीज करने में भी तुम्हारी मदद करती है। इस टेक्निक को तीन टाइप में बांटा गया होता है, किलिंग, चेंज और फ्यूजन। तो वो पहले कहते हैं कि बेटा देख, पहले तो तू सोल गेट को आ, मतलब फॉरबिडन गेट को अपेयर करना सीख। जो देखा जन कहता है कोई गली ना है, मैं तो ऐसे ही है, अभी देखते देखते कर दूंगा। जिसके बाद होता क्या है कि जॉन बैठ जाता है कल्टीवेट करने के लिए और फॉरबिडन गेट को अपेयर करना शुरू कर देता है। अब जब फॉरबिडन गेट अपेयर होता है थ्री फैमिली, तो हमने देखा हुआ होता है कि जो वो माउंटेन होती है किंगलिंग माउंट कैंगलिंग माउंटेन रेंज, वहां के जो बीस्ट होते हैं उनकी फटकर फ्लावर पॉट हो जाती है और वो दूर दूर भागने लगते हैं। जिसके बाद जो यान एक्साइटेड होकर चिल्लाते हुए कहता है कर दिया, कर दिया बहन घोड़ों कर दिया। जो देखे जो यान आते हुए कहते हैं ओए क्या हो गया, चिल्ला क्यों रहा है? जो देखे जॉन कहता है मैंने अपेयर कर दिया था। जो देखा उन्होंने कहा था मेरे सामने करके देखा, जॉन ने उनके सामने भी करके देखा होता है। जो देखकर वो कहते हैं अरे बाप रे मजा आ गया, चल अब जोकलिन की तरफ चलते हैं। रास्ते में वो जॉन को फर्स्ट टेक्निक यानी कि स्पिरिट किलिंग भी सिखाते हैं और ये लोग बढ़ गए होते हैं आगे की डायरेक्शन की तरफ। आगे की डायरेक्शन की तरफ जाते हुए ये पहुंचते हैं होंगजियाओ मेंशन की क्लोजेस्ट सिटी पर, जो कि फेंगजे सिटी थी या कुछ ऐसे ही सिमिलर सा नेम था, मुझे भूल गया। तो वहां पर पहुंच गए होते हैं और एपिसोड भी मैंने वहीं पे एंड कर दिया था। हाँ, इसी बीच हमें ये भी याद रखना है, उन्होंने जॉन को बहुत सारे मेडिसिनल इंग्रेडिएंट और ट्रेजर दिए होते हैं और काफी सारे हाई लेवल के मैजिकल कोर। तो एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। आओ देखते हैं अब इस एपिसोड में क्या होगा। तो ये जो फैंके मेंशन था ये मेडिसिन एरिया में जो स्टेबल होता है, साथ ही मेडिसिन एरिया का सबसे रिच सिटी होता है, जिसका यूज मेडिसिन सिटी को या मेडिसिन मेंशन को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। मेंशन यानी डोमेन, ठीक है, मेडिसिन डोमेन और अलग अलग डोमेन्स है, तो जहां मेंशन यूज हो रहा है उसे समझना डोमेन, यानी कि वो अलग एरिया या एक अलग रीजन। जैसे btth में था गामा एम्पायर, वो नॉर्दर्न डोमेन था, सेंट्रल डोमेन, वेस्ट डोमेन में वो था ब्लड एरिया, ऐसे ही। साथ ही साथ जो फेंगे मेंशन था, ये तीन मेन डोमेन और बारह मेंशन्स में सबसे मेन इंपॉर्टेंट पैरामीटर या पॉइंट में था, यानी कि सबसे प्रीसियस डोमेन में से एक या मेंशन में से एक। साथ ही साथ फेंगे मेंशन अपने आप में अपनी इंपॉर्टेंस को दिखाने के लिए भी पर्याप्त था। आखिरकार सबको पता होना चाहिए कि पूरे एशियन कॉन्टिनेंट में चार एरियाज और ट्वेल्व मेंशन्स में से केवल चार ही हैं जो फेंगे मेंशन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो सकते हैं। साथ ही बाकी के तीन भी अपनी जगह पर काफी ज्यादा पॉपुलर और रिपुटेटेड मेंशन्स माने जा सकते हैं। साथ ही यहाँ पे जॉन और जियो युआन जब दूर से देखते हैं तो उनके सामने शहर की एक काफी बड़ी दीवार देखी जा सकती थी। यह फेंगे मेंशन का एंट्रेंस गेट होता है, जहां पे नौ गुना ज्यादा घुमावदार सौ फीट की बड़ी सिटी बॉल होती है। यानी कि अगर आप सिटी में एंटर करना चाहते हो तो आपको स्टोन गेट से होकर ही जाना होगा। साथ ही आप देख सकते थे एंट्रेंस गेट के बगल में एक जायंट स्टोन टैबलेट अपीयर होती है, यानी कि खड़ी हुई होती है। ऐसा लग रहा था जैसे अनगिनत सालों से ये यहाँ पे खड़ी हुई हो। यहाँ तक इसमें उड़ने वाले ड्रैगन और फिनिक्स के घुमावदार चित्रों को भी उकेरा गया होता है। जो देखे जॉन कहता है कि आखिरकार हम यहाँ पर आ गए। जैसे ही आवाज गिरती है तो फेंगे सिटी के गेट के एंट्रेंस से कुछ ही दूरी पर दो ब्लैक फिगर और व्हाइट फिगर अपीयर होती हैं, जहाँ जियो युआन जुआन से कहते चलो सिटी की तरफ चलते हैं। साथ ही शोर मचाने वाले लोग कोई और नहीं बल्कि युआन और जो यान थे, जो एक लॉन्ग जर्नी के बाद सक्सेसफुली सिटी तक पहुंच चुके थे। साथ ही यहाँ तक पहुंचना जो यान की उम्मीद से कहीं ज्यादा रोमांचक रहा था, क्योंकि जॉन ने जितनी इमेजिनेशन में सिटी को सोचा था ये उससे काफी ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी थी। यहाँ काफी सारी दुकानें और चकाचौंध से भरी हुई स्टॉल देखी जा सकती थी। तभी जो युआन कहते चलो छोटे साथी, हालांकि यहाँ पे कोई भी मूल तौर पर काफी अच्छी या प्रीसियस चीज तो नहीं है, लेकिन क्या पता शायद तुम कुछ अच्छे ज्यादा लकी हो और तुम्हें कुछ अच्छी चीजें मिल जाएं। लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि हमारे पास अभी भी ज्यादा टाइम नहीं है। हमारे पास फ्यूचर में टाइम होगा तो हम जरूर रुकने के लिए यहाँ पे आएंगे। अभी के लिए हम एक रात रुकने के लिए जगह ढूंढेंगे और कल मेडिसिन मेंशन के मेडिसिन फेयर के लिए तैयार होंगे, इसीलिए हमें मेडिसिन सिटी जाना होगा। जो देखकर जॉन कहता है बहुत अच्छे, मैं भी यहाँ से कुछ अच्छी चीजें और इंग्रेडिएंट्स खरीद लूंगा। जॉन यहाँ चकाचौंध वाली भीड़ को देख रहा होता है और भीड़ में घुस चुका होता है और ऑक्सियांजू नामक प्लेस में आ गया होता है। बात बस इतनी होती है कि इस सराया में आकर ये लोग आराम करते हैं और अगले दिन जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिसके बाद इन्होंने सीधा ही दो स्लीपिंग रूम को बुक कर लिया होता है। जो युआन ने कहा होता है कि अपनी एनर्जी को यहाँ पे रिकवर करना सबसे बेहतर होगा, लेकिन तुमने तो पता ही है कि जॉन कभी भी साथ नहीं बैठ सकता, और क्योंकि जो युआन जो यान को यहाँ तक लेकर आए थे इसीलिए जॉन का जो ऑरा या कोई थी वो बिल्कुल भी खत्म नहीं हुई थी। जॉन अभी भी अपने पीक लेवल पर था। दोस्तों जो युआन इतना कहने के बाद जॉन के रूम से बाहर चला जाता है। दोस्तों जॉन ने भी उन्हें बता दिया था कि वो कुछ टाइम के लिए सिटी में टहलने के लिए जा रहा है, और इसके बाद जो यान इन लोगों के समंदर में गायब हो गया होता है और खुशी से चीजों के बारे में इधर उधर पूछते हुए घूमने लगता है।
और अलग अलग टाइप की दुकानों को देखने लगता है, लेकिन सड़क के किनारे जॉन कुछ अच्छी चीजों को देख सकता था। हालांकि उनमें से जो ज्यादातर चीजें थी वो जॉन के ध्यान को अट्रैक्ट नहीं कर पा रही थी, इसलिए जॉन कुछ बेहतर दुकानें और कुछ अच्छी चीजों को देखना चाहता था। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है क्यों आओ फैंग। जॉन एक साधारण से नाम को पढ़ता है तो जॉन को इस नाम से पता था कि ये नाम कई अजीब और मुश्किल से मिलने वाले मेडिसिनल इंग्रेडिएंट और हेवन और अर्थ के बीच के एसेंस टाइप चीजों के लिए कहा जाता है। जॉन तुरंत ही कहता है मैं हैरान हूँ कि क्या इस जगह पर कुछ ऐसा हो सकता है जो मुझे सेटिस्फाइड कर दे। क्यों फैंग के अंदर जॉन चला गया होता है और दरवाजे के अंदर जाते ही बाहर का शोर ऐसा लगता है जैसे गायब हो गया हो। जॉन को नहीं पता था कि अंदर क्या है। ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ पे कोई स्पीड या स्पेस टाइप फॉर्मेशन एक्टिवेट करके रखी गई हो, जो कि इस पॉइंट को पूरी तरीके से वॉइसलेस और वैक्यूमलेस क्रिएट कर देती है। लेकिन ऑब्वियसली स्पेस बैरियर को क्रिएट करने के लिए दर्जनों डाउडी लेवल के स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स की जरूरत होती है। तभी एक आवाज आती है, जनाब हमें नहीं पता आप किस लेवल के इंग्रेडिएंट के लिए यहाँ पर आए हैं, आपको क्या चाहिए आप हमें बता सकते हैं। और इस मेहमान का स्वागत करने वाला एक मेजबान वहां पे अपीयर होता है जो काफी पोलाइट होता है, जो देखकर जॉन कहता है अरे चच्चा जितना हाई लेवल का इंग्रेडिएंट तुम हमको दे सकते हो उतना दो, हम तो यहाँ लेने के लिए ही आए हैं, तुम देना चाहो तो दे सकते हो, जितना अच्छा प्रोडक्ट उतना अच्छा पैसा। जॉन आसपास के लेआउट को देख रहा होता और यहाँ का जो अरेंजमेंट था जॉन को वो भी काफी अच्छा पसंद आया था। ये जो क्यूआओ फैंग था इसे तीन फ्लोर्स में डिवाइड किया गया था। पहला जो फ्लोर था काफी बेसिक इंग्रेडिएंट थे जो कि हर टाइम पे यूज होने लगते हैं, जैसे कि पैरासीटामोल टाइप इंग्रेडिएंट। जिसके बाद जो दूसरा फ्लोर था और तीसरा फ्लोर, वहां पे कुछ अच्छी चीजें थी as compare to floor first. लेकिन पहली मंजिल की जो लॉबी थी उसे काफी बेहद शानदार तरीके से सजाया गया था। पूरा बर्फ बारीक हरे रेशम के फ्लोर से बना हुआ होता है, या कहे तो टाइल से। आसपास की दीवारें कुछ एशियंट इंक्रिप्शन से लिखी हुई होती हैं। यहाँ पे हर एक इंग्रेडिएंट और हर एक मटेरियल को एक अलग ही मेडिसिनल बॉक्स से पैक किया गया होता है, फिर परत दर परत परफेक्टली अरेंज किया गया होता है। उसके बगल में एक ब्रांड होता है जिसमें उसका नाम भी होता है, उसका काम भी होता है, टाइम भी होता है और एक डिटेल्ड इंफॉर्मेशन होती है। साथ ही काफी ताजगी का एहसास दे रहे होते हैं। कुछ बुक सेल्फ भी होते हैं जिनके आसपास कुछ रेयर फ्लावर्स होते हैं जो काफी सादा और एक अच्छी और पीसफुल फ्रेगनेंस शो कर रहे होते हैं। जो देखे जॉन कहता बुरा नहीं बुरा नहीं, प्लेस तो सच में काफी अच्छा है। तभी वो बंदा तुरंत कहता है तो सीनियर आपको हाई लेवल के मेडिसिनल इंग्रेडिएंट चाहिए, मेरे साथ ऊपर वाली मंजिल पे आइए। जो देखकर जॉन कहता है ठीक है। जॉन उसे फॉलो करते हुए सेकंड फ्लोर पर आ चुका होता है। फर्स्ट के कंपैरिजन में जो सेकंड फ्लोर था वो थोड़ा सा छोटा था। अब देखो थ्री एन फैमिली चाहे वो नोवेल हो या रियल लाइफ, ये तो दुनिया का यूनिवर्सल लॉ है। जितना ज्यादा पैसा उतना छोटा एरिया, जितना कम पैसा उतना बड़ा एरिया, ये तो है ही है। इधर उधर घूमने के बाद जॉन ने दो सेकंड फ्लोर होता है उसमें काफी सारी अजीब चीजें देखी होती है, लेकिन उनमें से काफी अच्छी चीजें भी होती है कुछ, लेकिन कोई भी इतनी स्ट्रांग नहीं होती कि वो जोयान को अट्रैक्ट कर सके। जोयान का यहाँ जो मेन काम था वो सबसे मेन चीज, एम्परर विंड होली पिल को रिफाइन करने के लिए कुछ मेन इंग्रेडिएंट्स को ढूंढना था। उनमें से डेडवुड स्नेक वाइन जिसे जॉन ने पा लिया था, उसके बाद था सोल यू आर फ्रूट जो जोयान के एंसेस्टर से मिल गया था। अब केवल दो ही बचे थे, कलरफुल नैन्सी और मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर। जॉन तुरंत ही कहता है क्या मैं हैरान हूँ, यहाँ पे कुछ बेहतर दिख सकता है। क्या ऐसा हो सकता है कि सीनियर की नज़र में यहाँ कुछ आ रहा है? वो बंदा भी जो यान की तरफ देखते हुए कहता है, जो देखकर जॉन कहता है यहाँ पे काफी सारी चीजें ऐसी जो काफी अच्छी है और मुझे पसंद भी आ रही हैं, लेकिन दुर्भाग्य से मैं यहाँ कुछ भी ऐसा नहीं है जिसकी मुझे उम्मीद थी। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है मुझे नहीं पता सीनियर आप किस टाइप के इंग्रेडिएंट को ढूंढ रहे हैं, क्या मैं उसे ढूंढने में सीनियर की मदद कर सकता हूँ? जो देखकर जॉन एक पल के लिए सोचते हुए कहता है ठीक है, फिर मेरे पास कुछ काम है आपके लिए, मुझे कलरफुल नैन्सी और मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर चाहिए। मैं हैरान हूँ कि क्या आप ये दो चीज़ें मेरे लिए ढूंढ सकते हैं। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है colourful Nancy, millennium green spirit flower. Senior हालांकि मुझे ये नहीं पता कि क्या कलरफुल नैन्सी है, हालांकि हमारे क्यूआओ फैंग में एक मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर जरूर है, लेकिन सीनियर इसकी कीमत काफ़ी महंगी है। जो देखकर जॉन कहता है मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर क्या ये आपके पास यहाँ पर है? जॉन एकदम एक्साइटेड हो गया। जॉन कहता है टक लिया, अब, अब, लेके आ, जल्दी लेके आओ, जल्दी लेके आओ। जॉन के दिल में एकदम एक्साइटमेंट आ गया होता है। आखिरकार जोयान को जो इंग्रेडिएंट मिलते जा रहे होते हैं वो जॉन को उसकी उस पिल के साथ एक स्टेप जॉन को क्लोज ले जा रहे थे। साथ ही कीमत की जॉन को कोई परवाह नहीं थी। जॉन तुरंत कहता मैं ये चीज खरीदना चाहता हूँ, यहाँ के हेड या मैनेजर को मेरे साथ बात करने के लिए भेजिए। जो देखकर बंदा कहता है जी सीनियर। वो जल्दी से यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाता है और एक पल के बाद साठ सत्तर साल का खूसट बुढ़ा पेयर होते हुए जॉन की तरफ देखता है। मैं सीईई हूँ, क्यूआओ फैंग का मैनेजर। मैंने सुना कि सीनियर क्यूआओ फैंग से मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर खरीदना चाहते हैं, क्या यह सच है या नहीं? जो देखकर जॉन कहता है सीसी बिल्कुल मुझे वो चीज़ चाहिए, आपसे मिलकर मुझे खुशी हुई। आप मुझे बता सकते हैं कि मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर की कीमत क्या है और क्या आप इसे छोड़ सकते हैं? आप बस मुझे बताइए कि आप उसके बदले में क्या चाहते हैं। जो देखकर सीसी तुरंत ही कहता है सीनियर उसके बदले में मुझे हार्ट को स्ट्रॉन्ग करने वाली एक पिल चाहिए, इसके बारे में क्या ख्याल है? आई मीन जो यान यहाँ पे कहता है मैं इसके बदले आपको हार्ट को स्ट्रॉन्ग करने वाली एक पिल दे सकता हूँ। जो सुनकर सीध हुई उसकी आंखें एकदम सिकुड़ गई होती हैं। उसे पता था कि हार्ट को स्ट्रॉन्ग करने वाली जो पिल होती है वह एम्परर ग्रेड की एक स्ट्रॉन्ग पिल है और जो भी स्ट्रॉन्ग लोग कल्टीवेट करने से परेशान हो चुके होते हैं अपने दिल की डिजायर्स को लेकर या किसी ऐसी बात को लेकर जो उन्हें हमेशा ही परेशान करती है, तो ये पिल ऑब्वियसली उनके हार्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकती है और उन्हें कल्टीवेशन में मदद कर सकती है। जो देखकर जॉन कहता है बिल्कुल, तो मैं हैरान हूँ कि कैसे मिलेनियम स्पिरिट गट के साथ बदला जा सकता है। जॉन के चेहरे पे स्माइल होती है और वो वेट कर रहा होता है, जिसके बाद वो बंदा ऑब्वियसली जॉन के इस बात से एग्री होता है और अगला जो प्रोसीजर होता है वो स्टार्ट हो जाता है और जोयान को मिलेनियम ग्रीन स्पिरिट फ्लावर मिल गया होता है। अब जोयान को होली विंड पिल बनाने के लिए जो चीज की कमी थी वो थी केवल कलरफुल नैन्सी। जिसके बाद जॉन भीड़ से बाहर निकलकर सीधा ही आसपास घुलकर गायब हो जाता है। लेकिन जॉन के दिल में अचानक एक मिस्टीरियस फीलिंग महसूस हो रही होती है उसे, जिसने उसे हेल्पलेस महसूस कराया था। इसके अलावा जॉन सोल जेट को बाहर निकालता है, जिसमें सभी के सभी के सोल साइन होते हैं और इस सोल जेट में पाँच डॉट में से एक को छोड़कर बाकी के चार बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से धड़क रहे होते हैं। इसके अलावा जो ये वाइब्रेशन थी, तेज पे तेज होती जा रही होती है। जो देखकर जॉन कहता है, क्या कुछ हुआ है? जॉन सोल जेट को देखने की पहली प्रक्रिया को काफ़ी हैरत अंगेज महसूस करता है। जॉन तुरंत कहता है, इस एशियन कॉन्टिनेंट में पहुँचने के बाद यूनर और बाकी के लोगों के बारे में कोई खबर नहीं आई। लेकिन अगर उनकी सोल के जो मार्क हैं, वो अभी भी इस तरीके से घूम नहीं रहे होते तो जॉन अभी भी उनकी सिचुएशन को यही समझता कि वो काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन आमतौर पर शांत रहने वाली ये सोल जेड आखिरकार इस तरीके से कैसे उबल सकती है और इतनी तेज कैसे धड़क सकती है? क्योंकि सोल जेड के अंदर का इतना तेज उतार चढ़ाव, इसका केवल एक ही रीजन हो सकता है, और वो ये है कि यूनर और बाकी के लोगों के साथ कुछ हुआ है, कुछ ऐसा जिसने उनकी जान को खतरे में डाल दिया। जोयान के इस कॉन्टिनेंट में यूनर और बाकी लोगों के अलावा केवल एंसेस्टर जो युआन के साथ ही थोड़ा मोड़ा इंट्रोडक्शन और पहचान था, उसके अलावा जॉन का कोई भी फ्रेंड नहीं। और अगर कोई भी यूनर को या फिर उसके साथ जुड़े हुए पर्सन को चोट पहुँचाने की कोशिश करता है तो ये जॉन के लिए सबसे ज़्यादा दर्दनाक जगह होगी। इसीलिए जॉन का तो गुस्सा एक पल के लिए भड़क चुका होता है। साथ ही क्योंकि ये जो सोल लाइट स्पॉट होते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट साइन कर रहे होते हैं, इसलिए जॉन ये भी डिसाइड कर सकता था कि यूनर और बाकी के सभी लोग उससे ज़्यादा दूर भी नहीं होने चाहिए, या कहा जाए तो फैंगे सिटी के आसपास ही होने चाहिए। लेकिन इस टाइम पे जोयान ने इस सिटी के सारे ही रूल्स को इग्नोर कर दिया होता है और जोयान की बॉडी से एक स्ट्रॉन्ग स्पीड के साथ एयर में ऑरा निकलता है। जोयान सीधा ही हवा में आ जाता है, उसकी स्पिरिचुअल पावर उसके आईब्रो से रिलीज़ होने लगती है और धीरे धीरे एक गेट समन होता है। इस गेट में धीरे धीरे वॉर्टेक्स घूम रहे होते हैं, जिसके कारण इस सिटी में जो कोई भी डाउडी लेवल से नीचे होता है, सभी लोगों ने दांतों को कसकर जकड़ लिया होता है तेज पेन के कारण। जोयान ने भी अपनी स्पिरिचुअल पावर को सभी डायरेक्शन में फैलाना शुरू कर दिया होता है। तभी एक आवाज़ आती है, ये कौन ईगोइस्टिक पर्सन है? अगर आप जल्दी से अपने औरे को वापस नहीं लेते तो आपको पनिशमेंट दी जाएगी। जैसे जॉन यूनर और बाकी के लोगों को खोजने ही वाला था कि अचानक ही एक तेज आवाज़ आती है और ये इस सिटी के लॉ एनफोर्समेंट टीम होती है। अगर ये नॉर्मल बात होती तो जॉन इन लोगों को समझाने की कोशिश कर सकता था, लेकिन अब यूनर और बाकी लोगों की जान खतरे में है और जॉन के पास अभी भी इतना टाइम नहीं था। जो कोई भी यूनर को खोजने से रोकने की हिम्मत करेगा, जॉन ऑब्वियसली उसे भी मार ही देगा। जॉन सीधा ही कहता है, यहाँ से बाहर चले जाओ। लॉ एनफोर्समेंट टीम की धमकियों को इग्नोर करते हुए जॉन ने सीधा ईगोइस्टिक तरीके से चिल्लाया होता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे डुकी कॉन्टिनेंट का ईगोइस्टिक जो यान वापस से अपेयर हो चुका हो। एशियन कॉन्टिनेंट में पावरफुल लोग हर जगह पर होते हैं, इसलिए जॉन खुद को हमेशा ही शांत रखता था, लेकिन इस टाइम पे जॉन काफी ज्यादा उदास होता है क्योंकि वो अपने लोगों को बचाने की कोशिश करना चाहता था। इसलिए जॉन ने यहाँ पे अपने स्ट्रॉन्ग और दबंग व्यक्तित्व को पूरी तरीके से शो किया होता है। जॉन को कोई फर्क नहीं पड़ता था कि अच्छा या बुरा। तभी एक आवाज आती है, तुम बेहद ईगोइस्टिक हो, तुम केवल एक डाउडी हो और फिर भी तुम इस सिटी के रूल्स को वायलेट करने की हिम्मत करते हो। क्या तुम मरना चाहते हो? चाहे आज हमें तुम्हें मारना भी क्यों ना पड़े।
हम अपने सिटी के रूल्स को जरूर ही प्रोटेक्ट करेंगे। जो देखकर जॉन कहता बेहतर होगा कि आप में से कोई भी मुझे ना रोके, वरना मैं आज सभी को मार दूंगा। अबे चूतिया, सीधा बता देना कि अपनी बीवी बच्चों को ढूंढ रहा हूं, मेरा तुम लोग को मारने का कोई इरादा नहीं, ना ही मैं तुम लोग के लिए खतरा बनना चाहूं। बहन के घोड़े नीचे डंडा लेके बैठा हुआ है, एक्साइटमेंट में कुछ ही बोले जा रहा है। जॉन की आवाज पूरे ही एरिया में गूंज रही होती है, जो देखकर वो तुरंत कहता तुम तुम बहुत ही इगोइस्टिक हो, सिटी गार्ड्स उसे पकड़ने के लिए मेरे साथ चलो। जैसे ही कोल्ड आवाज आती है, दर्जन भर सिटी गार्ड जो हाफ डाउडी और डाउडी लेवल के होते हैं जॉन की तरफ दौड़ पड़े होते हैं फॉर्मेशन को क्रिएट करते हुए। तभी जॉन कहता ठीक है, मुझे वो मिल गई, सिटी फेंगे सिटी ईस्ट डायरेक्शन थाउजेंड मील दूर, यूनर मेरा वेट करो, मैं आ रहा हूँ। तभी अचानक एक आवाज आती है, लॉ इन्फॉर्मेशन टीम उसे मार डालो। और इतना कहने के बाद लॉ इन्फॉर्मेशन टीम अपने हाथ के हैंडप्रिंट साइन को चेंज करने लगते हैं और जॉन के ऊपर दबाव डालने लगते हैं और एक तेज हवा शिकारी के पंजे की तरह जॉन की तरफ आने लगती है, जो देखकर जॉन तुरंत कहता है तुम मरना चाहते हो। जॉन ने ऊपर से लॉ इन्फॉर्मेशन टीम के अटैक को देखा होता है और उनके अटैक से आ रहे एयर वैक्यूम के कारण जॉन के जो कपड़े होते हैं और नीचे की धूल बोड़ रही होती है। साथ ही जॉन एकदम शांति से खड़ा हुआ होता है, जैसे कि इस अटैक से उसका कोई लेना ही देना ना हो। जिसके बाद अचानक ही जैसे ही अटैक जॉन से टकराने वाला था, जॉन अपनी जगह से गायब होकर दूसरी जगह अपेयर हो जाता है और इसके बाद उनके अटैक से डॉज करते ही जॉन तुरंत ही कहता है येलो स्प्रिंग डिवाइन एंगर। और ये जोयान का स्पिरिट टाइप अटैक होता है, जिससे उनके कान और जान दोनों ही हरी हो चुकी होती है। जॉन ने यहाँ पे लॉ इन्फॉर्मेशन टीम के उन वॉरियर्स को भी कुछ हद तक इंजर्ड कर दिया होता है जो टू स्टार के intermediate I mean starting level तक पहुंच गए होते हैं। जिसके बाद जॉन कहता है आज मैं दया दिखा रहा हूँ, यदि तुम में से किसी ने भी मुझे रोकने की हिम्मत की तो मैं तुम सबको मार दूंगा, अब यहाँ से चले जाओ। और अगले ही पल जोयान की बॉडी यहाँ से गायब हो जाती है और इस सिटी के ईस्ट डायरेक्शन पर जॉन दौड़ने लगता है और उसके हाथ में वही सोल जेड होती है जो यूनर और बाकी लोगों के सोल प्रिंट्स को टिमटिमाता हुआ दिखा रही होती है। जॉन तुरंत ही कहता है यूनर रुको, मैं जल्दी ही वहां पे पहुंचूंगा। जॉन की आंखें एकदम लाल होती हैं और दांत जकड़े हुए। जॉन तुरंत ही कहता कोई फर्क नहीं पड़ता तुम कौन हो, मैं जोयान ये कंफर्म करूंगा कि मैं तुम्हें टुकड़ों में तोड़कर एक क्रूअल मौत दूं, जहां तुम मरना भी चाहो तो भी तुम्हें मौत ना मिले। जॉन रास्ते में अपने पावरफुल ऑरे को भी पूरी तरीके से शो कर रहा होता है, जिससे माउंटेन के जो मॉन्स्टर्स होते हैं वो भी बुरी तरीके से कांप रहे होते हैं और पीछे हट रहे होते हैं। जॉन की स्पिरिचुअल पावर भी तेजी से बढ़ती जा रही होती है और जॉन की बॉडी से निकलने वाले किलिंग इंटेंट, उसकी तो बात ही करना बेकार था। ये इतनी स्ट्रांग होती है कि ऐसा लग रहा होता है कि अगर वो बंदा जॉन के सामने आ गया तो जॉन सिर्फ उसे अपनी इंटेंट से ही मार देगा। जिसके बाद जॉन अपनी स्पीड को और तेज बढ़ाने लगता है और तेज बढ़ाने लगता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे जॉन एक्सट्रीम के सभी स्पीड के सभी पैरामीटर्स को ब्रेक कर देगा। तभी एक आवाज आती है सीन शिफ्ट होते हुए, मिस यूनर आप हैवीली इंजर्ड हो चुकी है तो आपको दिखावा क्यों करना है, ये तो आपके लिए ब्लेसिंग है कि हमारे सेकंड यंग मास्टर आपको पसंद करते हैं। जब तक आप हमारे यंग मास्टर को फॉलो करती हैं तो टाइम आने पर मैं वांगडे आपको सेकेंड यंग मिस कहूंगा, क्या ये अच्छा नहीं होगा? तो आपको हार क्यों नहीं मान लेनी चाहिए? ऐसे फाइट करने का क्या ही फायदा। साथ ही हाफ एजेड मैन जो कि खुद को वांगडे कह रहा होता है, ये बुरी तरीके से स्माइल भी कर रहा होता है। तभी एक आवाज आती है, वांगडे पीछे हटो, मिस यूनर को मत डराओ। मैं गुआन जीटोंग ये नहीं चाहता कि मिस यूनर को फोर्सफुली एग्री किया जाए। और वांगडे के पीछे व्हाइट कलर के कपड़े पहना हुआ जो गुआन जी टोंग होता है, वो अपने हाथों को लहराते हुए धीरे धीरे आगे आता है। जो देखकर यूनर तुरंत ही कहती है, सिर्फ तुम्हारी इमेजिनेशन है, भले ही मैं मर भी जाऊं, मैं कभी भी तुमसे शादी नहीं करूंगी। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, ओह ऐसा लगता है कि ये लोग आपके रिलेटिव हैं, अगर आप नहीं चाहते कि वो मरें तो कुछ भी बेवकूफ़ी वाला काम ना करें, वरना मैं इन लोगों को धीरे धीरे टॉर्चर कर कर के मारूंगा। जो देखकर जूकून भी खून की उल्टियां करते हुए कहता है, तुम एक्शन ले सकते हो, मैं अपनी लाइफ को लेकर लालची नहीं हूँ, ना ही हम हम ना ही हम मौत से डरते। और ऐसा कहते वो कोल्ड वे में उससे बात कर रहे होते हैं। जो देखकर आवाज आती है, ओल्ड ड्रैगन, अगर तुम एशियन तियानलोंग क्लेन से होते तो आज मैं तुम्हें जाने दे सकता था, लेकिन अफसोस की बात है कि तुम कुछ नहीं हो। अगर मैं तुम्हें जिंदा पकड़ भी लूं, अगर मैं तुम्हें जिंदा छोड़ भी दूं, तो भी तुम मेरी सवारी ही बनोगे। अगर तुम मेरी सवारी बनने को तैयार हो तो मैं तुम्हें जिंदा रख सकता हूं, और अगर नहीं तो फिर मैं यही कह सकता हूं कि तुम सिर्फ एक बेवकूफ पर्सन हो। वांगडे जाओ और इन दो लड़कियों को छोड़कर बाकी सभी को मार डालो। तभी अचानक एक आवाज आती है, यूनर, काइलिन, आप दोनों को थोड़ा टाइम देने के लिए हम खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट करेंगे। तुम दोनों जितना जल्दी हो सके जाओ और जो यान को ढूंढो, और जब तक उसके पास पावर हो उससे हमारा बदला लेने के लिए जरूर कहना। जैसे ये आवाज यूनर के कानों पे आती है, यूनर तुरंत ही कहती है, फादर नहीं। जो देखकर आवाज आती है, यूनर ओबीडिएंट बनो और सिचुएशन को देखो, हमारी मौत व्यर्थ मत जाने दो, यहाँ पे मरना तय है, तुम्हें जो यान को ढूंढना चाहिए। और ऐसा कहते हो गुयुआन तुरंत ही कहता है, तोड़ लॉन्ग, क्या तुम डरते हो? जो देखकर जूकुन कहता है, डर, वो भी मौत से? अबे चूतिया है क्या, हजारों सालों से जिंदा हूं मैं, मैं वैसे भी बहुत ज्यादा लाइफ जी चुका हूं, और मौत जैसा ये जो सुनहरा मौका है वैसे भी हमारी लाइफ में बार बार नहीं आएगा। साथ ही मैं काफी सारे हाई लेवल्स को भी क्रॉस कर चुका हूँ, शायद ये मेरा बैड लक है कि मैं और हाई लेवल पर नहीं जा सकता, क्योंकि यही हमारी लाइफ का एंड है। बट फिर भी मैं काफी सेटिस्फाइड हूँ। और अगर हम यहाँ पे खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि हम एक या दो डाउडी लेवल के वॉरियर्स को तो मार ही देंगे, यह कोई नुकसान की बात नहीं। जिसके बाद गुयान और झुकुन तुरंत ही पीछे की तरफ जाने लगते हैं और उनकी बॉडी का जो ऑरा होता है अचानक ही वाइल्ड होने लगता है, जो देखकर वांगडे तुरंत ही गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है, गो टू हेल, और अपने पाम अटैक को सीधा ही गुयान की तरफ चार्ज कर देता है। यह पाम अटैक गुयान के सिर पर अटैक करने वाला होता है। ऐसा लग रहा था जैसे ये अटैक एक ही बार में गुयान के खोपड़े के छोपड़े को उसकी खोपड़ी के धड़ से अलग कर देगा। दूसरी तरफ गुयान जो सेल्फ डिस्ट्रक्ट करने वाला होता है उसे भी स्ट्रांगली रोक देगा, लेकिन तभी अचानक जैसे ये अटैक उससे टकराने वाला था, स्पेस में फ्लक्चुएशन होता है और एक फिगर अपीयर होती है जो उस हाथ को रोक देती है। और गुयान के ऊपर भी एक प्रेशर आता है जिसने उसके सोल I mean self destruction को ब्रेक कर दिया होता है। जिसके बाद काले कपड़े पहने हुए एक बंदा हेवन और अर्थ के बीच अपेयर होता है, जिसकी पावर अपने पीक पर होती है और उसका ऑरा चारों तरफ स्प्रेड हो रहा होता है, जैसे कि उसने पूरे बैटल एरिना को घेर रखा हो। यहाँ तक कि इस पावर के प्रेशर के साथ वांगडे की बॉडी जो आगे की तरफ बढ़ रही होती है वो रुककर पीछे की तरफ हटने लगती है और घबराहट भरी नजरों से वो जो यान की तरफ देखने लगता है। साथ ही काले कपड़े वाला जो ये बंदा था ये काफी ज्यादा यंग होता है, लगभग एक स्ट्रॉन्ग पर्सन की तरह और न्यू पर्सन की तरह, जिसका चेहरा काफी ज्यादा सॉफ्ट और अट्रैक्टिव था, लेकिन पावर काफी स्ट्रॉन्ग और काफी स्टेबल। साथ ही साथ यहाँ पे वांगडे, जिसकी पावर वन स्टार डाउडी लेवल के लेट स्टेज पर थी, उसे भी सामने वाले बंदे से काफी स्ट्रॉन्ग खतरा पैदा महसूस हुआ होता है। तभी अचानक ही जो वांगडे होता है वो तुरंत ही कहता है, सर एक मास्टर यहाँ पर हैं, हमें क्या करना चाहिए? और गुआन जिनटियान की तरफ देखता है, जो देखकर तुरंत ही कहता है, आप किससे डरते हैं? उसकी स्पीड को और पावर को देख तो मुझे लगता है वो थ्री स्टार डाउडी से ज्यादा नहीं होगा। मेरे घर में नौकर भी उससे ज्यादा पावरफुल हैं, उससे डरने की कोई जरूरत नहीं। अगर वो आपके काम में इंटरफेयर करने की हिम्मत करता है तो उसे मार दो। वैसे भी एक से भले दो। गुआन जी टोंग जैसे ही कह रहा होता है वो बिल्कुल ईगोइस्टिक तरीके से बात कर रहा होता है। जो सब गुयान और बाकी के लोग धीरे धीरे जैसे ही अपने सामने आए बंदे को देखते हैं वो तुरंत ही हैरान होते हुए कहते हैं, जियो यान। उनकी आंखों में एकदम हैरानगी होती है। जूकून भी तुरंत ही कहता है, अरे छोटे चूजे तू यहाँ पे आ ही गया, ओह थैंक गॉड। फैमिलियर पर्सन को देखे देखते हुए अचानक ही वो इंजर्ड होते हुए भी हंसने लगते हैं, क्योंकि अब ये पर्सन उनके सामने था तो ऑब्वियसली मिरेकल्स होना तो कोई बड़ी बात नहीं थी। तभी यूनर भी तुरंत ही कहती है, ब्रदर जियो यान, और अपने सामने फैमिलियर फेस को देखकर तो यूनर की आंखें लगभग गीली हो चुकी होती हैं। आंखें, ऐसा लग रहा था कि वो रोने वाली है। आखिरकार जब से वो लोग इस कॉन्टिनेंट में आए थे उन्होंने चार सालों से जोयान को नहीं देखा था और ये कल्पना करना भी मुश्किल था कि उन्होंने खुद को कितना मिस किया होगा एक दूसरे को। तभी आगे बढ़ते हुए जोयान ने सीधे ही यूनर को कसकर गले लगा लिया होता है। आखिरकार लगभग चार साल बाद जोयान इतने साल में इतनी बार उसे याद करने के बाद आज मिला था। तभी यूनर तुरंत ही कहती है, ब्रदर जोयान मैंने आपको बहुत मिस किया। यूनर ने तो यहाँ जोयान को कसकर जकड़ रखा होता है, जैसे कि उसे डर था कि अगर उसने हल्के से भी अपने हाथ खोले तो जोयान गायब हो जाएगा। साथ ही फैमिलियर स्मेल जो शायद उसे किसी और चीज से ज्यादा पसंद थी, वो इसे अपने से दूर नहीं जाने देना चाहती थी। तभी जान कहता है, मुझे भी तुम्हारी याद आई। और ऐसा कहते हुए जोयान धीरे धीरे यूनर के बालों को सहलाने लगता है, जिसके बाद जॉन कहता है, यूनर अब मैं यहाँ पे आ गया हूँ तो बाकी सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। जो देखकर यूनर तुरंत ही कहती है, हाँ ब्रदर जोयान आपको जाकर सिस्टर काइलिन से भी मिलना चाहिए, इतने सालों में शायद उन्होंने आपको मुझसे ज्यादा याद किया। दूसरा कुआन जी जी टोंग, उस आदमी को तो काफी अजीब लग रहा होता कि एक बंदा अभी अभी स्पेस से बाहर आया और उस लड़की को कसकर गले लगा लिया जिसे वो पसंद करता है। उसके दिल में तो सांप लौट गए होते हैं। उसे लग रहा होता है कि वो जोयान का भी अभी सिर कलम कर दे। वो तुरंत ही कहता है, फैमिली के एंसेस्टर्स को मैसेज भेजो और उन्हें यहाँ पे आने के लिए कहो।
मैं चाहता हूँ कि ये लड़का यहीं पे दफना दिया जाए। वो उस लड़की को गले लगाने की हिम्मत करता है जिसे मैं पसंद करता हूँ, उसे मौत की सजा मिलनी चाहिए। अबे चमन चूतिए चिलगोजे चमगादड़ के चमकते, चुप छोड़ो इसको समझाओ बे। जियो क्लेन का अगर एक एल्डर भी बाहर आ गया ना, इसके क्लेन को सौ साल तक पेलेगा, अलग अलग जनरेशन को बड़ा होने देगा, फिर पेलेगा, फिर बड़ा होने देगा, फिर पेलेगा, नहीं होगा तो पेल पेल के पैदा करेगा, फिर पेलेगा। हालांकि काइलिन यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग लड़की की तरह दिख रही थी, लेकिन ऑब्वियसली ये उसकी वायरी फिगर होती है जहां पे वो एक क्यून मेडूसा का इंटेंट लेकर घूमती है। लेकिन ऑब्वियसली जोयान अच्छे से जानता था कि काइलिन अंदर से उतनी रूड नहीं है, बल्कि वो एकदम पोलाइट और काइंड है। काइलिन तुरंत ही करता है, काइलिन तुरंत ही कहती तुम हार्टलेस पर्सन, मुझे लगा कि तुम तो मर गए होगे, लेकिन तुम अब तक जिंदा हो और मुझसे और सिस्टर यूनर से मिलने के लिए इतने टाइम तक नहीं आए। इकलौती काइलिन ही थी जो यहाँ पे जोयान को डांटने की हिम्मत कर सकती थी, लेकिन जोयान यहाँ हर एक चीज को इग्नोर करते हुए काइलिन की कमर को कसकर पकड़ते हुए उसे कसकर गले लगा लेता है। जो सुनकर तो काइलिन यहाँ पे लगभग रोने लगी होती है और उसने जोयान को चींटियां काटना भी शुरू कर दिया होता है। वो तुरंत ही कहती है मुझे लगा कि मैं तुमसे अब मिल ही नहीं पाऊंगी। तभी जोयान उसके कान में कहता है अब मैं आ गया हूँ, बाकी सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। जॉन तुरंत ही कहता है अंकल गुयुआन, सीनियर झुकून, आप सब पीछे हटिए और इसे मुझ पे छोड़िए। इन लोगों को इस चीज का दस गुना ज्यादा भुगतान करना होगा। जो देखकर वो तुरंत कहता है दस गुना कीमत, मैं होली डोमेन के चार मैन फैमिलीज में से एक का मैनेजर गुआन जी टोंग का सेकेंड सन हूँ। क्या तुम्हें वास्तव में लगता है कि तुम मुझे इस लेवल तक मजबूर कर सकते हो? <laughs> बेकार और घटिया इंसान। जो देखे जॉन कहता ओह वास्तव में सेकेंड यंग मास्टर, इतनी बड़ी रेपुटेशन, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम कौन हो। जब तक तुमने उसे चोट पहुंचाई तुम सब मरने लायक हो, भले ही तुम्हारा घर कितना भी स्ट्रांग क्यों ना हो और तुम उसके सेकेंड यंग मास्टर ही क्यों ना हो। मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि ये दुनिया और मौत कितनी कोल्ड होती है। तुम ही थे ना जिसने यूनर और बाकी के लोगों को इंजर्ड किया। जॉन की कोल्ड आवाज एकदम शांत होती है, लेकिन जो कोई भी इसे सुन सकता था वो समझ सकता था कि जॉन की आवाज में कितना गुस्सा था। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है हाँ ये मैं ही हूँ, लेकिन तुम कौन हो? जो देखकर जॉन भी ब्राइट तरीके से स्माइल करते हुए कहता है मेरा नाम याद रखें, मेरा नाम है जियोयान। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है जियोयान काफी अच्छा नाम है, ये नाम मेरे नौकरों को काफी सूट करेगा। मैं तुम्हें मौका देता हूँ, क्या तुम मेरे नौकर बनना चाहोगे और मुझे इन दो लड़कियों के साथ खेलने दोगे? मैं तुम्हें तुम्हारी ताकत बढ़ाने के लिए सौ साल दूंगा और एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन भी। इसके बारे में क्या ख्याल है? और अगर तुम मेरी बात नहीं मानते तो तुम मारे जाओगे और ये लड़कियां फिर भी मेरी होंगी। तभी जान कहता है मेरे पास एक सजेशन है, कैसा रहेगा अगर तुम तुम्हारे सभी साथियों को मार डालो, मैं तुम्हें एक आसान मौत दे दूंगा। जब गुआन जी टांग ये सुनता है तो वो नाराज हो गया होता है और कोल्ड तरीके से चिल्लाते हुए कहता है मौत की तलाश। ऐसा कहते हुए वो अपने पाम अटैक को बाहर निकालते हुए जॉन की तरफ अटैक करने लगता है। जो देखकर जोयान सीधा ही अपने पाम अटैक को जॉन गुआन जी टोंग की तरफ बढ़ा देता है। गुआन जी टांग का जो कल्टीवेशन था वो वन स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर था और वो जोयान के पाम अटैक का सामना करने पर खुद को बचाने में कैपेबल नहीं था।
इसलिए जॉन का अटैक उसके अटैक की लंका लगाते हुए सीधा ही उसकी तरफ बढ़ गया होता है और उसने खुद को बचाने के लिए अपने फिजिकल बॉडी स्किल का यूज किया होता है और तुरंत ही कहता है कंप्लीट प्रोटेक्शन। ये उसके फैमिली की हाई लेवल की डिफेंस टाइप स्किल होती है, जिसके बाद एक बड़ी टक्कर की आवाज सुनाई देती है और बैंग की आवाज। तभी एक आवाज आती है फायर एम्परर फिस्ट ब्रेक, और एक क्लिक की आवाज आती है जैसे कुछ टूटा हुआ हो और पूरे आसमान और जमीन में खून ही खून बिखर गया होता है, जो देखकर गुआनजी टोंग तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है वांग डे उसे मार डालो, और बाकी के लोगों की तरफ दहाड़ता है, जिससे ये सभी लोग जोयान की तरफ क्रुएल्टी से दौड़ पड़े होते हैं। दूसरा वांगडे के भी दिल की जो धड़कनें होती है वो तेज होती हैं। एक बात तो उसके लिए भी क्लियर थी कि सामने जो बंदा है उसकी क्रुएल्टी को देखते हुए उससे निपटना आसान नहीं होगा। आखिरकार जॉन के एक ही अटैक ने यहाँ पे गुआंगजी टोंग को इतना ज्यादा इंजर्ड कर दिया था, जिसकी पावर वन स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर थी। साथ ही उसके कंप्लीट डिफेंस को भी ब्रेक कर दिया था, लेकिन क्योंकि उसके यंग मास्टर ने ऑर्डर दिया था, उसके पास ऑर्डर फॉलो करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। वो जॉन को रोकेगा और फैमिली के मदद आने का वेट करेगा। साथ ही उसके चेहरे पर पहले से ही एक मिस्टीरियस स्माइल होती है और वो तुरंत ही कहता है मैंने पहले ही खबर फैला दी है, फैमिली के सीनियर एल्डर्स जल्दी ही आएंगे, तब तक हमें इस आदमी को रोकने के लिए मिलकर काम करना है। जब बाकी के लोग यह सुनते हैं तो वो तुरंत ही अपना सिर हिला देते हैं और कहते हैं ठीक है तो चलो यह करते हैं। और इसके बाद इन सभी लोगों का ऑरा तुरंत ही अपीयर हो जाता है। साथ ही साथ वांगडे की जो फाइटिंग इंटेंट होती है वो भी धीरे धीरे इंक्रीज होने लगती है और अचानक ही वांगडे की पावर टू स्टार डाउडी के स्टार्टिंग लेवल पर चली जाती है। लेकिन उसके पीछे के जो तीन लोग थे अचानक ही उनकी पावर वन स्टार डाउडी लेवल के लेट स्टेज से इंटरमीडिएट लेवल पर आ गई होती है। जो देखकर जॉन कहता है मुझे कहना होगा कि तुम्हारी ये फॉर्मेशन काफी अच्छी है। तभी वो तुरंत ही जॉन के ऊपर अटैक करते हुए कहता है soul destruction palm hand high seven star fist hand capturing the sky. उसने पावरफुल अटैकों की सीधा ही झड़ी जॉन के ऊपर लगा दी होती है, जिनका अटैक पावर भी काफी स्ट्रॉन्ग था। इन अटैकों का सामना करते हुए जॉन थोड़ा सा सीरियस भी होता है और धधकती हुई लहरें धीरे धीरे जोयान की बॉडी से बाहर निकलती हैं, जो एक अजीब सील्ड में क्रिएट हो चुकी होती हैं। जोयान के बाद अजीब आग जोयान के सिर के ऊपर इकट्ठा होने लगती है और ये जोयान के बॉडी पे एक मुखौटे की तरह फ्यूज हो गई थी, जो कि जॉन के फायर आर्मर की तरह होती हैं। यहाँ काफी सारे अटैक एक के बाद एक टकराते हैं, लेकिन ये देखा जा सकता था कि जॉन की जो फायर सील्ड या फायर मास्क था वो बिल्कुल भी ब्रेक नहीं होता। और ये जो फ्लेम पावर थी ये कितनी भयानक थी, जो देखकर वांगडे का चेहरा भी बदसूरत हो जाता है। जो यान के द्वारा उसके अटैकों को आसानी से रिजॉल्व करता हुआ देखकर आखिरकार ये लोग अगर अटैक करते हुए चारों लोग सेना में शामिल हो जाएं तो इंटरमीडिएट टू स्टार डाउडी का सामना करने में उन्हें कैपेबल होना चाहिए। लेकिन वो जॉन के एक डिफेंस स्किल को भी ब्रेक नहीं कर पा रहे, जो देखकर उन्हें समझ में आ गया था कि जॉन अनबीटेबल होगा। यहाँ तक कि वो जो यान की बॉडी की तरफ देखता है जॉन पे अटैक करने से पहले, तो वो देख सकता था कि जॉन की बॉडी के बाहर ये फ्लेमें धीरे धीरे इकट्ठे हो रही है और एक बॉडी को क्रिएट कर रही है।
जो देखकर वो तुरंत ही कहता है फायर स्पिरिट, यंग मास्टर बाहर पीछे हटें, सभी जाओ और यंग मास्टर को ले जाओ। वांगडे ने जॉन की बॉडी से निकलने वाली अजीब आग को एक बच्चे में क्रिएट होता हुआ देखकर तुरंत ही कुछ भयानक देखा हुआ ऐसा लगा होता है और वो तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है पीछे हटो। लेकिन अब तक बहुत देर हो चुकी होती है। दस से ज्यादा अजीबोगरीब फायर लोटस अपीयर होते हैं जो एक के बाद एक उन तरह उनकी तरफ फेंक दिए गए होते हैं और आसमान में ऐसा लग रहा होता है जैसे मेटोराइट चमक रहे हों। और वांगडे और सभी लोग डरे हुए नजरों के सामने एक के बाद एक ब्लास्ट का सामना करने लगते हैं। भले ही ये डाउडी लेवल के मजबूत वॉरियर थे, लेकिन इन फायर लोटस के अटैक के कारण उनकी बॉडी में और कपड़ों में छोटे छोटे होल देखे जा सकते थे। उनकी जो बॉडी स्किन थी वो जली और भूरी काली होती है और आसपास का पूरा एरिया अचानक ही शांत हो गया होता है। ब्लास्ट के बाद देखते ही देखते आसपास का जो एरिया होता है फ्लेम के समंदर में बदल चुका होता है। यहाँ तक कि भले ही गुयान और बाकी के लोग दूर थे, लेकिन जब वो इसे महसूस करते तो वो भी काफी डरा हुआ महसूस कर रहे थे इन फ्लेमों से आने वाले इंटेंट से। जिसके बाद वो देखते धीरे धीरे ये फ्लेम गायब हुई थी और उनसे कई फिगर्स दिखाई देती हैं। निश्चित तौर पर ये अभी मरे नहीं थे और आग के समंदर में दो फिगर्स देखी जा सकती थी, जिसे देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ चुकी होती हैं और जॉन तुरंत ही कहता है वर्ल्ड डिस्ट्रक्टिव फायर लोटस, अगर मैं उसका यूज करता तो शायद ये एक झटके में मार दिए जाते। हालांकि जॉन के इस अटैक में तीन लोग तो सीधे ही मार दिए गए होते और वांगडे और गुआन जी टोंग की चोटें हल्की नहीं थी। साथ ही वन स्टार डाउडी लेवल के इंटरमीडिएट लेवल की पावर के साथ जी टोंग के लिए तो भागना भी मुश्किल था और तीन लोगों को अपने सामने मरता हुआ देखकर जी टोंग काफी उदास भी हो गया था। इसीलिए यह कहा जा सकता था कि वांगडे के कंपैरिजन में जी टोंग काफी ज्यादा बुरी हालत में होता है। तभी गुआन जी टोंग जॉन की तरफ देखते हुए जो पागलों की तरह लग रहा होता है चिल्लाते हुए कहता है जो यान, मैं चाहता हूं कि तुम मर जाओ, मुझे तुम्हें मार देना चाहिए। जो देखकर जॉन कहता है मुझे डर है कि तुम्हें यह मौका नहीं मिलेगा। तो चलो गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड अब यहीं एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होने वाला है, क्या वास्तव में जॉन इसे नहीं मार पाएगा या जॉन इसे मार ही देगा। तो जो होगा नेक्स्ट एपिसोड में होगा। Bye bye three family, good afternoon.